Good morning friend, welcome to you all in my channel doctor Anshuman Suman. आशा करते हैं आप लोग सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे और अपने लक्ष्य के प्रति एकाग्र होंगे। मित्रों, पिछली वीडियो में हमने वायसराय एवं गवर्नर जनरल का जो सीरीज था उसको समाप्त कर दिए थे और आज से हम लोग पढ़ेंगे 19वीं सदी में भारत के सामाजिक और धार्मिक आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। मित्रों, जब भी हम कभी 19वीं सदी में भारतीय सामाजिक और धार्मिक आंदोलन की बात करते हैं तो राजा राम मोहन राय एक ऐसा व्यक्ति का नाम उभर कर आता है जो यूं कहें कि वह भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन का जनक था और एक प्रकार से कहें कि धार्मिक और सामाजिक आंदोलन का वो प्रणेता था, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। इसलिए मैं सबसे पहले आज राजा राम मोहन राय के बारे में पढ़ेंगे, उसके व्यक्तिगत जीवन के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, उसके बाद उन्होंने क्या-क्या कार्य किए, उसके महत्वपूर्ण तथ्य क्या हैं उसको हम देखेंगे। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो जिससे कि आपको कई प्रतियोगिता परीक्षाओं में बहुत ही सहायता मिलेगा और इसलिए इसको हम बहुत ही बेहतर ढंग से पढ़ने की कोशिश करेंगे। और मुझे आशा है मित्रों कि आप पूरा वीडियो देखेंगे तो बहुत सारी, सबसे पहले जो आपके अंदर दुविधा था उसमें क्लैरिटी आ जाएगा और साथ ही साथ कई सारे तथ्य आप अपने आप में समाहित कर सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि राजा राम मोहन राय के बारे में देखेंगे। तो राजा राम मोहन राय हम पढ़ रहे हैं 19वीं सदी का सामाजिक धार्मिक आंदोलन। उसमें राजा राम मोहन राय <clears throat> जो एक प्रकार से कह दे कि सौर मंडल का चमकता हुआ सितारा था उस समय का, तो उनका जन्म जो हुआ था 1772 ईस्वी में हुआ था। कुछ किताब में 1774 भी मिलेगा, ज़्यादातर किताब और मान्य जो है वो 1772 ईस्वी, ठीक है। और इस इसका जन्म जो हुआ था बंगाल प्रांत में राधानगर गांव में इनका जन्म हुआ था, जबकि इसका मृत्यु 1833 ईस्वी में इंग्लैंड के ब्रिस्टल में हो गया था। तो चलिए हम लोग उसको देखेंगे यहाँ से एक एक करके पॉइंट को टॉपिक्स वाइज पहले की तरह देखेंगे, बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे मित्रों। तो इसका जन्म देखें कि बंगाल के राधानगर गांव में हुआ था और मृत्यु इसका हुआ था ब्रिस्टल इंग्लैंड में। तो दो चीज़ हम लोग सीख गए, जन्म और मृत्यु। चलिए अब इसका जब व्यक्तिगत बारे में देखें तो इसका जो पिताजी था वो एक जमींदार जमींदार था। बहुत ही कुलीन फैमिली में इनका जन्म हुआ था, यानी संभ्रांत परिवार में इनका जन्म हुआ था। पिता जो था वो धर्म के आधार पर वो वैष्णव धर्म मानता था, जबकि उसकी माता जो था शैव धर्म मानता था। तो यूं कहें कि राजा राम मोहन राय के रक्त में एक प्रकार से धार्मिक तत्व धार्मिक तत्व जो है समाहित था।
चलिए, राजा राम मोहन राय के बारे में अगर जाने तो राजा राम मोहन राय बचपन ही से ही कुशाग्र बुद्धि का व्यक्ति था और इसकी चपलता, चातुर्य काफी प्रभावित करता था लोगों को। और इसी के साथ इन्होंने कुल बारह भाषा को सीख पाया। कितने भाषा? बारह भाषा, जिसमें प्रमुख आप देखेंगे संस्कृत, बंगला, फारसी, हिंदी, फ्रेंच, हिब्रू, अंग्रेजी, लैटिन इत्यादि। कुल कितने भाषा सीखे? बारह भाषा सीख चुके थे। कौन? राजा राम मोहन राय। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे कभी-कभी इसके बारे में आपको डीप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि उन्होंने फारसी भाषा का ज्ञान या अध्ययन कहाँ किया, फारसी, अरबी, ठीक है, ये आप आके पटना में इन्होंने अध्ययन किया था। ठीक है, उसके बाद संस्कृत का अध्ययन उन्होंने बनारस में जाके किया था। ठीक है मित्रों, जब हम इसके नाम के सामने राजा राम मोहन राय पढ़ते हैं तो ये राजा शब्द जो था, ये राजा एक उपाधि था जो कि मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने इसको दिया था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा कि राजा का उपाधि इसको किसने दिया था? मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने दिया था। अकबर द्वितीय के कहने पर वह इंग्लैंड गया था ताकि अकबर द्वितीय का पेंशन जो है बढ़ा सके ब्रिटिश सरकार को बोलकर। ठीक है, अच्छा, इनके बचपन में ही इनके पिता से इनका मतभेद हो गया और मतभेद का जो कारण था मूर्ति पूजा। इनके पिताजी मूर्ति पूजा में विश्वास करते थे, जबकि ये मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते थे। इसके बाद आपको देखने के लिए मिलेगा अपने जीवन में या कंपनी में भी सेवा किया। 1803 या 1805 से लेकर के 1814 ईस्वी तक कंपनी के सेवा में रहा। और डिग्बी नामक व्यक्ति जो एक अंग्रेज था, उन्होंने बाद में इसको सेवा दिया था। यानी एक, एक प्रकार से यहाँ पे समझने के लिए या संबंधित व्यक्ति जिसने कि सेवा में राजा राम मोहन राय को रखा था वो था डिग्बी। ठीक है, चलिए, तीन इन्होंने इन्होंने कुल तीन शादियां की थी राजा राम मोहन राय ने। तीन शादियां इसकी परिस्थिति बस हुआ था। जबकि आपको जानने के लिए मिलेगा कि कुलीनिज्म, राजा राम मोहन राय जन्म कहाँ लिए थे? कुलीन परिवार में लिया था। और कुलीन परिवार में लेने का अर्थ था कि कुलीन बनकर रहना, लेकिन राजा राम मोहन राय कुलीनिज्म का विरोध किया। आखिर कुलीनिज्म होता क्या है उसको जानिए। कुलीनिज्म का मतलब होता है बहुपत्नीत्व, जो बहुत पत्नियां से शादी माने बहुत सारी शादी कर सकता है, ढेर सारा पत्नी रख सकता है, एक इसका मुख्य पॉइंट है। दूसरा है कि कुलीनिज्म में दहेज प्रथा समाहित होता है। तो इन दोनों का विरोध किया था कौन? राजा राम मोहन राय ने।
तो समझ गए मित्रों, ये एक प्रकार से इसका व्यक्तिगत जीवन या महत्वपूर्ण तथ्य थे, यहाँ से भी प्रश्न पूछते हैं। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हम लोग देखेंगे इसके कार्य क्या थे, इसके दर्शन क्या थे, यहाँ से प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले इसके कार्य को देखेंगे, यहाँ से काफी सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो 1809 ईस्वी में इन्होंने एकेश्वरवादियों का उपहार फारसी में किया। एकेश्वरवादियों का उपहार फारसी में क्या, इसका नाम तुहफत उल मुवाहिदीन भी कहा जाता है और अंग्रेजी में इसको बोलते हैं ए गिफ्ट ऑफ मोनोथेस्ट। कब? 1809 ईस्वी में। मतलब इन्होंने ईश्वर की सत्ता को एक माना, ठीक है। इनका मानना था कि दुनिया में जितने प्रकार के धर्म हैं उसमें जितनी भी अच्छाइयां हैं और उनकी जितनी पवित्रता है उनको अपने धर्म में समाहित कर लिया जाए और जो भी अपने धर्म में कुरीतियां हैं उसको निश्चित रूप से अलग कर दिया जाए। इनका मानना था धर्म के प्रति। तो आपने एक सीख गया कि एकेश्वरवादियों का उपहार की कृति इसकी जो था 1809 ईस्वी में था। आप 1814 और से 15 के बीच में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना किया। किसकी? आत्मीय सभा की स्थापना 1814-15 के बीच में किया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना इन्होंने करवाई, ठीक है, और इसमें इसको डेविड हेयर नामक व्यक्ति का सहयोग मिला। यहां पे बताना चाहूंगा कि डेविड हेयर जो था स्कॉटिश था, स्कॉटलैंड का व्यक्ति था जो कि एक घड़ी साज था, लेकिन डेविड हेयर एक शिक्षाविद था और शिक्षा के प्रति इनका काफी रुचि था। इन्होंने डेविड हेयर ने इसको कलकत्ता हिंदू कॉलेज बनाने में सहयोग किया था, ठीक है मित्रों। समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है ये सारा सीरीज। 1809 ईस्वी में एकेश्वरवादियों का उपहार, 1814-15 में आत्मीय सभा, 1817 ईस्वी में हिंदू कॉलेज कलकत्ता में, और 1818 ईस्वी से ही इन्होंने जो भारतीय समाज में एक प्रकार से कह सकते हैं कि जहर के समान सती प्रथा विषैला हो चुका था, उसको समाप्त करने का इन्होंने ठान लिया। 1818 ईस्वी से इन्होंने सती प्रथा का विरोध प्रारंभ कर दिया था। सती प्रथा के प्रारंभ विरोध जो इन्होंने प्रारंभ किया था, इसके पहले इसकी भाभी इसका शिकार हो चुका था, ठीक है। आगे देखते हैं 1823 ईस्वी में इन्होंने अंग्रेजी सरकार से मांग किया कि अंग्-, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का उत्थान हो, शिक्षा जो है अंग्रेजी भाषा में दी जाए, ठीक है। हम आगे चल के पढ़ेंगे किस प्रकार से ये ब्रिटिश, अ, का जो शिक्षा पद्धति, अंग्रेजी शिक्षा पद्धति था, उसका ये समर्थक था, ठीक है। उसके बाद 1825 ईस्वी में ये भी इंपॉर्टेंट आपको पूछा जाता है कि 1825 ईस्वी में इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना किया।
याद रखिएगा इस सीरीज में, ये कभी-कभी सीरीज भी पूछा जा सकता है। तो 1825 ईस्वी में वेदांत कॉलेज, 1817 ईस्वी में कलकत्ता हिंदू कॉलेज और 1814-15 में आत्मीय सभा। आइए, ये सबसे इंपॉर्टेंट इसके जीवन का जो सबसे इंपॉर्टेंट था जिसके लिए ये अमर हो गए, वह था 20 अगस्त 1828 ईस्वी में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना किया। मित्रों, ब्रह्म समाज क्या होता है, इसका कैसे जो बाद में चल करके ये अलग-अलग सेक्ट में बट गया, उसको हम जस्ट इसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे विस्तार से। अभी इतना जानिए कि ब्रह्म समाज का संस्थापक कौन था, तो वह था राजा राम मोहन राय। कब? 20 अगस्त 1828 ईस्वी को। तमाम इनकी कृतियों के वजह से राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। ठीक है मित्रों, उसके बाद इसे भारतीय पुनर्जागरण का भी जनक कहा जाता है। भारत में पुनर्जागरण का अर्थ है 19वीं शताब्दी में सामाजिक धार्मिक आंदोलन का प्रारंभ होना ही पुनर्जागरण है भारत के संदर्भ में। ठीक है, और इसको अलग नाम से अगर देखा जाए तो इसको हेराल्ड ऑफ न्यू एज भी कहा जाता है। तो ये तीन जो है ये भी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आदरे, ठीक है, इसको याद रखना है। चलिए आगे देखेंगे। अभी हम लोग इसका देख लिए महत्वपूर्ण तथ्य था क्या था, कार्य क्या था। अब इनका देखेंगे सामाजिक दर्शन क्या था, ये समाज में किस प्रकार का बदलाव चाहते थे, किस प्रकार से समाज को सुधारना चाहते थे। तो समाज सुधारक के रूप में देखिए तो मित्रों, जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ यहाँ पे मैं ज़्यादातर फैक्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, साथ ही साथ कंसेप्ट आ रहे हैं। मेंस में भी अगर आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाए तो यहाँ का जो ढांचा है आपको बहुत ही सहयोग करेगा, क्योंकि क्रिस्टल आपको ढांचा मिल रहा है कि क्या लिखना है, पहले का सामाजिक दर्शन, पत्रकारिता, इस प्रकार से आपको एक ढांचा मिल जा रहा है जिससे आपको किसी भी प्रकार का एग्जाम में बहुत ही सहयोग मिलेगा। चलिए सामाजिक जो दर्शन है उसको देखेंगे। सामाजिक दर्शन में तो पहला पॉइंट आप लोग देख ही लिए थे, अपने पिता से जो इनका मतभेद हुआ था उसका कारण मूर्ति पूजा था। ये बिल्कुल मूर्ति, मूर्ति, मूर्ति पूजा के पक्ष में नहीं था। बलि प्रथा, जो देवी देवताओं को खुश करने के लिए पशु बलि इत्यादि देना, ये पसंद नहीं करते थे। बलि प्रथा से भी को भी ये विरोध करते थे। किसी प्रकार की छुआछूत की विरोध करता था ये, ठीक है। वेश्यावृत्ति का विरोध करता था ये। और ये जो फिफ्थ पॉइंट है इसको समझना है, ईसाई का थोपना। अगर कोई व्यक्ति स्वतः मन से ईसाई धर्म या किसी अन्य धर्म को अपनाता था तो उतना ज़्यादा इनका विरोध नहीं था जितना कि ईसाई मिशनरियों ने जानबूझ करके लोगों को धर्मांतरण कराता था। अर्थात कहने का मतलब यह है कि जब जबरदस्ती ईसाई धर्म थोपा जाता था तो उसके विरुद्ध में ये कड़ा आवाज उठाता था। कौन? राजा राम मोहन राय। चलिए यहां तक तो ये देख लिया समाज में किस प्रकार का वो चीजें नहीं चाहता था। अब ये चाहता क्या था उसको देखिए।
ये ब्रह्म समाज का जो मूल तत्व है, ब्रह्म समाज में बोला ही गया है कि ईश्वर एक है। अन्य सारे धर्मों का इन्होंने अध्ययन करने के बाद, जितने धर्म ये अध्ययन किए थे उसको अध्ययन करने के बाद इनको लगा कि ईश्वर में साम्यता है, सभी का ईश्वर एक समान है। एकाश्वरवाद पर यह जो है जोर दिया। ये आपको सूफीज्म में भी मिलेगा और अद्वैत शंकराचार्य अद्वैतवाद में भी इसकी जो है अवधारणा स्पष्ट होगा एकेश्वरवाद की। चलिए ठीक है, यहाँ तक समझ गए। उसके बाद आपको ये मिलेगा कि इन्होंने विधवा विवाह, जिसको कि सामाजिक दृष्टिकोण से विधवाओं को हे दृष्टि से देखा जाता था, उस समय इन्होंने विधवा विवाह को प्रोत्साहित करने का काम किया कि विधवा का विवाह होना चाहिए, समर्थन किया। फिर इन्होंने अंतर अंतरजातीय विवाह का भी समर्थन किया कि जाति पाति से कोई लेने लेना देना नहीं है, स्वेच्छा से किसी भी जाति वर्ग संप्रदाय में शादी हो सकता है। इस प्रकार की व्यवस्था को इन्होंने समर्थन किया। और अगला इन्होंने क्या किया कि औरतों को जो आर्थिक संपत्ति से बेदखल करके रखा जाता था, इसके लिए इन्होंने आर्थिक अधिकार, औरतों के आर्थिक अधिकार का भी समर्थन किया। तो आप देख सकते हैं इसका जो सामाजिक दर्शन था वो बहुत ही प्रगतिशील था। ठीक है मित्रों, चलिए इसका देखते हैं इन्होंने शिक्षा में क्या किया। तो अगर भारतीय किसी के बारे में पूछा जाएगा कि आधुनिक शिक्षा का जनक कौन है, तो आधुनिक शिक्षा का भारतीय में होगा जनक राजा राम मोहन राय। ये आधुनिक शिक्षा का जनक था, क्योंकि इन्होंने आधुनिक शिक्षा और पश्चिमी जगत के शिक्षा को स्वीकार किया और उनका समर्थन किया। ये मानता था कि पश्चिमी जगत की शिक्षा के से समाज का सुधार हो पाएगा। ठीक है, और इन्होंने अंग्रेजी शिक्षा को भी समर्थन किया। बंगला व्याकरण का इन्होंने संकलन किया और जब राजा राम मोहन राय कई पत्र पत्रिकाएं इत्यादि लिखने लगे तो एक प्रकार से इसके लेखन शैली से ए, एक सुंदर गद्य शैली का जन्म हुआ बंगला भाषा में। इसीलिए बोलते हैं कि सुंदर गद्य शैली का इसको बंगला भाषा में जन्मदाता माना जाता है। ठीक है मित्रों, तो ये शिक्षा के क्षेत्र में आप लोग देख लिए थे। कॉलेज की हम बात ऑलरेडी कर चुके हैं, वेदांत कॉलेज और कलकत्ता का हिंदू कॉलेज। चलिए अब देखेंगे पत्रकारिता के क्षेत्र में। पत्रकारिता के क्षेत्र का जो प्रश्न होगा, यहाँ से बहुत ही ज्यादा प्रश्न उठता है। एक एक करके देखेंगे, बोलेंगे कि राष्ट्रीय प्रेस की स्थापना का श्रेय किसको जाता है। अगर किसी भारतीय को चुनना हो तो राजा राम मोहन राय होगा। ठीक है मित्रों, आगे आइए। भारत में पत्रकारिता का यह अग्रदूत था और पत्रकारिता के स्वतंत्रता का ये पक्षधर था। 1833 ईस्वी के आसपास इन्होंने पत्रकारिता के स्वतंत्रता का स्वतंत्रता के लिए आंदोलन भी किया था। और इसका यही इसी का वजह था कि 1845 ईस्वी में चार्ल्स मेटकाफ ने कुछ हद तक पत्र पत्रकारिता को स्वतंत्र कर दिया। ठीक है, तो यानी पत्रकारिता के स्वतंत्रता का ये पक्षधर था। ठीक है, चलिए इसका सबसे इंपॉर्टेंट आप देखिए, जो लेखनी में आप संवाद कौमुदी देखते हैं, यह साप्ताहिक पत्रिका था, 1821 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और भाषा इसका बंग, बंगाली था, बंगला भाषा था। और यह कहाँ से प्रकाशित होता था? कलकत्ता से प्रकाशित होने वाला संवाद कौमुदी। ठीक है, सती प्रथा के का विरोध करता था किसमें? संवाद कौमुदी के माध्यम से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है संवाद कौमुदी। संवाद कौमुदी किसकी पत्रिका है? राजा राम मोहन राय की। कहाँ से प्रकाशन होता था? कलकत्ता से होता था। कब? 1821 ईस्वी में, साप्ताहिक था। चलिए उसके बाद इसका इंपॉर्टेंट आप देखेंगे कि मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार 1822 ईस्वी में प्रकाशित होना प्रारंभ हुआ, यह भी साप्ताहिक था। और इसमें क्या था? वहाँ संवाद कौमुदी में सती प्रथा का विरोध कर रहा था और इस पत्रिका के माध्यम से वो सत्य की खोज डिस्कशन से करना चाहता था, कि डिस्कस करके सत्य की खोज करना चाहता था। आप जो यहाँ पे 1814 ईस्वी में आत्मीय सभा पढ़े, ये क्या था? ये भी वही था कि अपने मन में जो इसका जो चल रहा था कि किस प्रकार से सुधार समाज में लाया जाए, उस भावना को प्रकट करने के लिए, यानी उस भाव को समाज में लाने के लिए एक सभा की स्थापना हुआ था जिसका नाम था आत्मीय सभा। और उसी प्रकार से मिरातुल अखबार भी था कि सत्य का खोज जो है संवाद से संभव है। आगे आइए, इसका जो अगला था बंगदूत, जो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, ये चार भाषा में, ठीक है, ये चार भाषा में प्रकाशित होता था बंगदूत। ये भी साप्ताहिक था, हिंदी, बंगला, उर्दू और बारा बनारसी भाषा, ठीक है। और उसके बाद आपको मिलेगा ब्राह्मणिकल। ये ब्राह्मणिकल जो था ये 1820 ईस्वी में, ठीक है। तो ये ब्राह्मणिकल के माध्यम से जो अंग्रेजी मिशनरीज जिस प्रकार से यहाँ पे भारतीयों को जोर जबरदस्ती ईसाई बना रहा था, एक प्रकार से धर्म परिवर्तन करने का जो वो धंधा चला रहा था, उसका ये पुरजोर विरोध किया था ब्राह्मणिकल के माध्यम से, ठीक है। और ब्राह्मणिकल जो था इंग्लिश में था। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जैसे संवाद कौमुदी है वो बंगला भाषा में था, जैसे मिरातुल अखबार था ये फारसी में था, ठीक है, ये फारसी में था। और ब्राह्मणिकल जो था ये इंग्लिश में था, बंगदूत जो था वो चार भाषा में था। तो भाषा भी कभी-कभी इनके पूछे जाएंगे किस भाषा में प्रकाशित होता था, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे इसके धर्म के प्रति इनका क्या सोच था। तो धर्म के बारे में हम लोग मुख्यतः जान चुके हैं कि एकेश्वरवाद को मानता था, प्रगतिशील सोच था इसका। इन्होंने उपनिषद उपनिषद का भी अनुवाद किया था। ठीक है, चलिए, धर्म के माध्यम में इन्होंने यह भी उजागर किया कि आखिर क्रिश्चियन धर्म में क्या-क्या भ्रांतियां हैं और वहां पे क्या-क्या चीज जो है आडंबर जोड़े जा चुके हैं। तो वो आडंबर, वो कृतियों को उजागर करने के लिए इन्होंने ये लिखा precept of Jesus peace and happiness, 1920 में लिखा था ये, सॉरी 1820। ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं ईसा की नीति वचन शांति व खुशहाली। ठीक है, और ये इसके बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं कि आत्मीय सभा की स्थापना किया था, वेदांत सोसाइटी और ब्रह्म समाज की स्थापना किया था। ठीक है, तो ये इसका धार्मिक अवधारणा था। इसकी राजनीतिक अवधारणा को भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक के क्षेत्र में यह जो है ये उदारवादी प्रवृत्ति के व्यक्ति था। कैसा था? उदारवादी था। ठीक है, ये किसी भी प्रकार का जो अंग्रेजी जो सरकार भारत में चल रहा था उसमें आमूलचूल परिवर्तन नहीं चाहता था। यह चाहता था कि अंग्रेजी सरकार चलते रहे लेकिन प्रशासनिक सुधार हो, उसमें प्रशासनिक सुधार यह मांगता था। ठीक है, और यह समान न्याय की बात करता था। किसी भी प्रकार से यूरोपीय हो या भारतीय हो उसके साथ अलग-अलग कानून से अलग-अलग न्याय नहीं हो, दोनों के लिए समान न्याय की व्यवस्था के बारे में ये मांग करता था। इसलिए समान न्याय को यह चाहता था। तीसरी बात था कि सिविल सेवा में उच्च पदों पर भारतीयकरण चाहता था, यानी चाहता था कि भारतीय लोग भी सिविल सेवा में उच्च पदों पर पदस्थापित हो। ठीक है मित्रों, अब यहाँ पे आप लोग को जब हम औपनिवेशिक चरण के बारे में पढ़ा रहे थे तो किस प्रकार से आयात और निर्यात पर अंग्रेज नियंत्रण करके भारतीयों को जो है बाजार से ढकेल दिया और मुख्य बाजार में अंग्रेजी सामान आ गया और किस प्रकार से भारत का वो शोषण किया, इसका वो विरोध करता था। आने की भेदभावपूर्ण आयात और निर्यात का वो विरोध करता था। आप समझ सकते हैं कि राजा राममोहन राय एकमात्र शिक्षाविद ही नहीं था, एकमात्र समाज सुधारक नहीं था, उसकी नजरें भारत के प्रत्येक विधा पर पहुंचा हुआ था जहां से कि भारतीयों को कष्ट हो रहा था और उससे कोई भी परेशानी हो रहा था, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र ही क्यों नहीं हो। ठीक है, तो ये यही ये सारी दर्शन ये चीज साबित करता है कि राजा राम मोहन राय एक संपूर्ण व्यक्ति था और एक मानव नहीं महामानव था, जिन्होंने भारत को आगे बढ़ाने में अपना अहम योगदान दिया। ठीक है, तो यहाँ तक आप लोग देख ले राजनीतिक। अब आप इतने सारे देखने के बाद आप सोचते होंगे कि राजा राम मोहन राय एक राष्ट्रीय नेता होगा या सिर्फ वो एक राष्ट्र भारत के बारे में चिंता करता होगा, तो बिल्कुल नहीं।
हम रविन्द्रनाथ टैगोर भी कभी पढ़ेंगे, वो भी विश्ववादी व्यक्ति था, और राजा राम मोहन राय, इनका भी प्रवृत्ति विश्ववादी था, कॉस्मोपॉलिटन। मतलब किसी भी चीज को, तथ्यों को नज, जो देखने का इसका नजरिया था वो अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण से देखता था। कैसे देखता था उसको देखिए, तो इसकी प्रवृत्ति ही था विश्ववादी। आप देखिए इसके जो सोच का प्रभाव कहीं न कहीं प्रथम विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद राष्ट्रसंघ का जो निर्माण हुआ, इसके सोच का कहीं न कहीं इस पर प्रभाव है। ऐसा इसलिए कि राजा राम मोहन राय हमेशा इस बात का वकालत करता था कि पूरा विश्व एक संगठन बने और मिल करके पूरे विश्व में सामाजिक सुधार, अन्य सुधार लाया जाए। तो चलिए इस प्रकार से आप देखेंगे कि उसकी सोच से ही राष्ट्रसंघ का व्यवस्था दिखता है, उस पर प्रभाव दिखता है। उसके बाद आप देखेंगे कि उनको अगर कोई संदर्भित बात करना था, अगर वो सिर्फ राष्ट्रीय होते तो भारत की स्वतंत्रता और भारत के आंदोलन के बारे में उसको ज़्यादा ये रहता कि अगर भारत की स्वतंत्रता आंदोलन पूर्ण होता है तो उसको खुशी मिलता, अगर स्वतंत्रता आंदोलन कुचल दिया जाता तो वो दुखी होता। लेकिन उसके मन में ऐसा नहीं था। दुनिया में चलने वाले हर जगह की गतिविधि का वो पूरा ध्यान रखता था और दुनिया में कहीं भी जनतंत्र आंदोलन होता था उसका वो समर्थन करता था, और यदि वो कुचला जाता था उससे वो दुखी रहता था। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं 1821 ईस्वी में नेपल्स की क्रांति, नेपल्स की जो क्रांति था वो सफल हो गया था, इसलिए भारत में राजा राम मोहन राय उससे दुखी हुआ। और दूसरा उदाहरण देखिए, 1823 ईस्वी में स्पेनिश तो राजा राम मोहन राय सार्वजनिक भोज का आयोजन किया। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि राजा राम मोहन राय एक साधारण व्यक्ति नहीं, वो साधारण प्रतिभा वाला व्यक्ति था जिसका सोच वैश्विक था। तो मित्रों मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग आज राजा राम मोहन राय के बारे में बहुत ही गंभीरतापूर्वक और बहुत ही ध्यान से पढ़े होंगे, जो कि परीक्षा उपयोगी होगा, काफ़ी परीक्षा उपयोगी होगा आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो आज भर के लिए मित्रों थैंक यू वेरी मच. अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसको सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलें।